हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I really hope कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं टॉप टू टिप्स बताने वाली हूँ जिसको आपको हमेशा आठवें नौवें महीने में करना है और इससे आपको बिना दर्द के तुरंत से डिलीवरी हो जाएगी। कई बार 20-20 घंटे लग जाते हैं डिलीवरी के लिए, जिसमें काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, आपका बच्चेदानी का मुंह नहीं खुलता है और जिसके कारण से आपको बहुत ज़्यादा दर्द सहना पड़ता है और डिलीवरी में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो अगर गर्भवती महिला इन कुछ खास बातों का ध्यान रखती हैं तो उनकी डिलीवरी काफ़ी आसान हो सकती है और वो भी विदाउट एनी किसी भी कॉम्प्लिकेशन के। तो ये वीडियो पूरा जरूर देखें। फ्रेंड्स, टिप नंबर वन ये है कि ऑलवेज प्रेगनेंसी में एक्सरसाइज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। एक्सरसाइज करने की वजह से पेल्विक मसल्स मजबूत होते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं, जिसकी वजह से आपका सर्विक्स का ओपनिंग ठीक तरीके से हो पाता है। जैसे कि आपको भी पता होगा कि 10 सेंटीमीटर तक अगर आपका बच्चेदानी का मुंह ओपन होता है तभी आपकी नॉर्मल डिलीवरी होती है। तो इसी को आसान बनाने के लिए एक्सरसाइज बहुत अच्छे से हेल्प करता है। तो एक्सरसाइज कौन सी करने चाहिए? सबसे पहले बात का ध्यान ये रखना है कि आपको एक्सरसाइज रूटीन को ठीक तरीके से फॉलो करना है। अगर आपकी अभी स्टार्टिंग ऑफ प्रेगनेंसी के कुछ मंथ ही हुए हैं तो एक्सरसाइजेस के रूटीन को मेंटेन करने के लिए आप पहले 20 मिनट या फिर 10 मिनट्स इस तरीके से कुछ टाइम फ्रेम डिसाइड कर लें और फिर इस टाइम फ्रेम को धीरे-धीरे आप बढ़ाते जाएंगे तो आठवें और नौवें महीने तक आपका स्टेमिना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से आप बिल्कुल आराम से 30 से 40 मिनट एक्सरसाइजेस कर पाएंगी। एक्सरसाइज में सबसे पहला आपको काम ये करना है कि आपको टहलना बहुत अच्छे से है, जिसकी वजह से बच्चे का हेड डाउन करने में बच्चे को हेल्प मिले, साथ ही साथ पेल्विक मसल्स पे प्रेशर बनता रहे और जिसकी वजह से वो फ्लेक्सिबल और मजबूत हो पाए। तो इसके लिए वॉकिंग सबसे अच्छा एक्सरसाइजेज होता है जो कि प्रेगनेंसी के दौरान करीब 40 मिनट्स तक जरूर करना चाहिए। इसके वजह से आपके शरीर के अंदर ऑक्सीजन का अच्छे से सोर्स जाता है और ऑक्सीजन कंजप्शन बढ़ने की वजह से आप हेल्दी रहते हैं और ब्लड का सर्कुलेशन भी ठीक तरीके से हो पाता है। टिप नंबर टू, जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है उसे हम कहते हैं डक एक्सरसाइजेस। डक एक्सरसाइज मतलब जैसे आप पोछा लगाने या शौचालय जाने के लिए बैठते हैं, इस तरीके से बैठ के आपको एक पाँव को आगे फिर दूसरे पैर को आगे, इस तरीके से आपको कुछ दूरी को तय करना है, फिर आपको खड़े हो जाना है, फिर आपको नेक्स्ट स्टेप में फिर ऐसे ही रिपीटेशन में इस एक्सरसाइजेस को करना है करीब फाइव टाइम्स। इसके अलावा थर्ड एक्सरसाइज है फ्रेंड्स बटरफ्लाई एक्सरसाइज, यानी कि आपको जिस तरीके से आप बैठती हैं नीचे उस तरीके से घुटनों को मोड़ करके आपको बैठ जाना है और आपको इसे बटरफ्लाई के जैसे ऊपर नीचे करना है। जैसा करने की वजह से आपके पेल्विक मसल्स और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं और यहाँ पे ब्लड का फ्लो ठीक तरीके से होता है, जिसकी वजह से आपके बच्चेदानी का मुँह खुलने में आपको ईजी हो जाती है।
फोर्थ एक्सरसाइज है फ्रेंड्स डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। ये आपके सांसों पे कंट्रोल करना, होल्ड करना आपको सिखाती है, प्लस आपके स्टेमिना को बढ़ाती है और ऑक्सीजन कंजप्शन को भी बढ़ा देता है। ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपको पुश करने के समय बहुत ही ज़्यादा ताकत देता है, जिसकी वजह से आप बहुत जल्दी थकती नहीं है। ठीक तरीके से बहुत अच्छे से बहुत आसानी से पुश करने में आपको मदद मिलती है और उस समय आपके सांसों पे आपका बहुत अच्छा कमांड रहता है, जिसकी वजह से आपका स्टेमिना कभी भी डगमगाता नहीं है और आप जल्दी से थकती भी नहीं है पुश करने के समय। अब फ्रेंड्स आपको ध्यान ये भी रखना है कि शरीर में पानी की मात्रा का कमी नहीं होना चाहिए। प्रोटीन और फाइबर अच्छे से लेना है। आपके वेजिटेबल, फ्रेश फ्रूट्स और फ्रेश वेजेस में आपको ये सारे आहार शामिल करने हैं और इससे आपके शरीर के अंदर विटामिन की कभी कमी नहीं होती है और अगर पोषक तत्वों की कमी नहीं होती है तो अंदर से आप एनर्जेटिक रहती हैं, जो कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। और साथ ही साथ आपको स्ट्रेस कभी भी नहीं लेना चाहिए। स्ट्रेस लेवल बढ़ने की वजह से बीपी हाई हो सकती है, जो कि सिजेरियन सेक्शन का चांस बढ़ा देती है। इस वजह से नॉर्मल डिलीवरी को आसान बनाने के लिए हेल्दी रहना ज़रूरी है। अच्छे से नींद ले, हैप्पी रहें और कोई भी टेंशन ना लें, आपकी डिलीवरी बहुत ईज हो जाएगी। और साथ ही साथ अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर गाइस। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thanks for watching.